तो जब ये हमारा चित आता है, यानी कि हेड आ रहा है, ठीक है ना, तब पासा फेंका जा रहा है, तो इसका मतलब एच वन हो जाएगा, पासे पे वन आ सकता है, ठीक है, फिर हेड आने पर फिर टू आ सकता है, फिर हेड आने पर थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव और सिक्स, ठीक है ना, इस तरीके से ये आ सकते हैं बस इसमें संभावना।
एक टेल भी आ सकता है।
और तो जब हम तो देखो ये सिक्स क्वेश्चन है, जैसे X B one, X B two, X room तो ये है B one B two G one G two, और वाई रूम ये है, ठीक है। अब इसमें जो संभावनाएं बनती हैं X B one, X B two, X G one, X G two, एक बच्चा लेना है, और Y B three, Y G one, G three, Y G four, Y G five, इस तरीके से ये हो जाएगा। नौवें क्वेश्चन में जैसे कह रहा है ना, बॉल जो है हमारी रेड है, वाइट है, और जो वाइट है ना वो तीनों सेम है, तो इसलिए हम उनके नाम भी नहीं रख रहे W one, W two, W three, ठीक है। तो अब देखो इसकी संभावना दो बॉल निकालनी है, तो पहले मान लिया रेड निकलेगी क्योंकि रेड तो एक ही है, तो दूसरे नंबर पे जरूर वाइट निकलेगी, या फिर ऐसा हो सकता है पहले नंबर पे वाइट निकले, दूसरे नंबर पे रेड निकले, ठीक है। या फिर ऐसा हो सकता है कि रेड तो नीचे दबी रह जाए और ऊपर से हम वाइट वाइट ही निकाल लें, क्योंकि दो बॉल हमें निकालनी है। तो इस तरह से तीन संभावना बनती है इसकी। तो जब हम सिक्के को उछालते हैं तो दूसरी बार में हेड आ सकता है या फिर टेल आ सकता है। अगर टेल आता है तो फिर हम पासा उछालते हैं, तो पासे के साथ में ये ये संभावनाएं बनती हैं। भाई पासे पे हमारे संख्याएं one two three four five six तक आती हैं। तो इस तरह से T one, T two, T three, T four, T five, T six, ये हो जाता है इसका आंसर। तो बारहवें में क्या करेंगे हम, ये कह रहा है परिणाम चित्त हो, चित्त हो तो एक पासा फेंका जाता है। तो जब पासा फेंका जाता है तो संभावना ये बनती है भाई H one, H two, H three, H four, H five और एच सिक्स। लेकिन अब ये कह रहा है कि अगर पासे पर सम संख्या प्रकट हो, तो सम संख्या तो ये आ रही है यहाँ पे, है ना, सम संख्या प्रकट हो तो पासे को पुनः फेंका जाता है। तो पासे को फिर दोबारा से फेंक रहे हैं, यानी कि एच टू फिर वन हो सकता है, मान लें सम संख्या आ गई टू, तो फिर हम दोबारा फेंक रहे हैं तो वन आ सकता है, और वन टू सारे आ सके हैं फिर तो दोबारा से टू टू हो सकता है, टू थ्री हो सकता है, टू फोर हो सकता है, टू फाइव हो सकता है और टू सिक्स हो सकता है। अच्छा ये एच टू ये कहता है फिर आगे, अच्छा ये फोर के साथ भी तो होगा ऐसा ही, एच फोर वन, H four two, इस तरीके से बनते चले जाएंगे ये। H four three, H four five, four four, ठीक है ना, एच फोर फाइव और एच फोर सिक्स। फिर इसी तरीके से एच सिक्स भी होगा वन, फिर H six two, H six three, H six four, H six five और एच सिक्स सिक्स। ये इसके हमारी प्रतिदर्श समष्टि बन जाती है, सैंपल स्पेस है। तो देखो अब इसे तुम कर सकते हो। पहला क्वेश्चन इसमें जो था ना, टेल क्यों आ रहा है, क्योंकि जब हमने हेड उस पर आया सिक्के पर तो हमने फिर पासा फेंका, लेकिन जब टेल आया तो नहीं फेंका, तो टेल आने पर केवल टेल लिखा जाएगा, ठीक है, उसे पहले लिख लो या बाद में लिख लो। हाँ, टेल अगर आता है सिक्के पर तो पासा नहीं फेंका जा रहा है, तो हम टेल भी लिखेंगे, ऐसी इसमें भी लिखा जाएगा, फिर हमारा एक टेल भी आएगा, ठीक है। और टेल फेंका, अगर टेल ही आ गया तो फिर हम आगे पासा फेंकना ही नहीं है, लेकिन अगर हेड आ गया तो फिर ये पासे फेंकेंगे। अब इस, इसमें भी देखो ये संभावनाएं तो सारी आएंगी, लेकिन इनमें से अगर सम संख्या आ रही है, ये आई या ये आई या ये आई, अगर सम संख्या आ रही है तो फिर से पासे को फेंका, तो इसमें तीसरी संभावना ये बनती है फिर H two one, H two two, H two three. और फिर ऐसी एच फोर आ रहा है तो संभावना बनती है, सिक्स आ रहा है तो संभावना बनती है, तो इसमें इसलिए टेल आ रहा है ये, ठीक है ना। इसमें जो है ना ये कह रहा है भाई पासा फेंका तो पासे पर जो संख्याएं होती हैं हमारी ये होती हैं one two three four five six, ठीक है, ये संख्याएं हैं। अच्छा, इन संख्याओं में ये कह रहा है यदि पासे पर प्राप्त संख्या सम है तो सम संख्या कौन कौन सी हमारी, टू फोर और सिक्स, ठीक है। अब ये कहता है अगर पासे पर प्राप्त संख्या सम है तो एक सिक्का उछाला जाता है, तो फिर सिक्का उछालते हैं। अब सिक्का जब उछालेंगे तो सिक्के पर क्या संभावना बनती है, टू के साथ हेड भी आ सकता है फिर, और टू के साथ टेल भी आ सकता है, ठीक है। फिर ऐसी फोर के साथ हेड आ सकता है और फोर के साथ टेल आ सकता है। ऐसी सिक्स के साथ भी हेड आ सकता है और सिक्स के साथ टेल आ सकता है, ठीक है। अब ये आगे कहता है यदि पासे पर प्राप्त संख्या विषम है तो सिक्के को दो बार उछालते हैं। यदि पासे पर प्राप्त संख्या विषम है तो विषम संख्या देखो हमने टू फोर लिए थे और विषम संख्या कौन कौन सी होंगी, वन थ्री और फाइव, ठीक है। अगर विषम संख्या है पासे पर तो हम सिक्का उछालते हैं दो बार।
अगर सम संख्या है तो एक बार उछालते हैं, विषम संख्या आ रही है ये वाली तो दो बार। अब दो बार जब उछालेंगे तो मान लिया पहली बार में हेड, दूसरी बार में भी हेड ही आ सकता है, या हेड और दूसरी बार में टेल आ सकता है, या हाँ टेल पहली बार में टेल दूसरी बार में हेड आ सकता है, या हाँ वन और टेल और टेल, ये संभावनाएँ बनती हैं। ऐसे ही फिर तीसरे पे आ जाओ, जब संख्या तीन आई, हमने पांसे को उछाला और संख्या आई उस पर तीन, तो विषम संख्या है। विषम संख्या है तो इसके साथ हमने पांसा फेंका, हेड आ सकता है, फिर टेल आ सकता है। हेड आया या टेल आया इससे कोई मतलब नहीं है, दोबारा से फिर उछालना है, दो बार उछालना है अगर विषम संख्या आ रही है तो हेड हेड भी आ सकता है और हेड टेल भी आ सकता है फिर ये, ठीक है, और तीन है। फिर इस तरह से तीन उछाल, तीन आने पर टेल आया और टेल से फिर हेड आ सकता है और टेल से फिर टेल आ सकता है, ठीक है, ये आगे। फिर इस पर आ जाओ, हमने पांसा उछाला, फाइव आया, विषम संख्या आई, तो जब विषम संख्या आती है तो या तो हम पासे वो सिक्का उछालेंगे, अब सिक्का उछालने पर या तो हेड आएगा और या टेल आएगा, दो ही तो संभावना बनती है। अब उस पर हेड आए या टेल आए, हमने सिक्के को फिर दोबारा से भी उछालेंगे, तो दोबारा भी हेड आ सकता है या दोबारा से टेल आ सकता है। ऐसे हमने ये उछाला, फाइव आया, टेल आया पहली बार में, तो दूसरी बार में हो सकता है टेल ही आ जाए और दूसरी बार में हो सकता है हेड आ जाए। तो इस तरह से ये हमारे वो बन जाते हैं कि कौन कौन सी प्रतिदर्श समष्टि है। एस, ये एस निकल गया हमारा सैंपल स्पेस, पूरा सेट है ये, यहाँ से लेके यहाँ तक ऐसे करके बना लो इसे। ये मैंने तुम्हें अलग अलग समझाने के लिए बना दिया, वरना तो तुम इसे एक साथ भी लिख सकते हो। तो ये कह रहा है कि अगर सिक्का हमने उछाला और उस पर पट प्रकट होता है, तो पट का मतलब टेल है ना, टी। अब अगर टी आता है या हेड आता है, दो ही तो संभावना बनती है। अब अगर ये कह रहा है अगर पट प्रकट होता है तो डिब्बे में से दो लाल और तीन काली गेंदें रखी हैं, एक गेंद निकालते हैं, एक गेंद निकालते हैं तो टी कौन कौन सी है, रेड और ब्लैक, तो रेड यानी कि T R one, T R two, तो ऐसे लिखेंगे। ये देखो ये नीचे लिखे हैं हमने, फिर T B one, T B two और टी, ठीक है, इस तरीके से लिखेंगे। अगर चित्त प्रकट होता है तो फिर पांसा उछाला जाता है और पांसे पर जो प्राप्त संख्या है वो ऐसे लिखी जाएंगी।
बड़ी बड़ी।
हाँ,
हाँ।
H three, H four, H five और एच सिक्स, ठीक है, ये लिखा जाएगा। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। सिक्सटीन में कहते हैं एक पासे को बार बार तब तक फेंका जाता है जब तक उस पर छह प्रकट ना हो जाए।
तो छः आना चाहिए। तो बताओ कैसे करोगे? देखो जब हमने पहली बार में फेंका तो उस पर क्या आ सकता है बताओ? वन आ सकता है, या टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, फोर फाइव सिक्स। लेकिन जब सिक्स आ गया, ठीक है, जब सिक्स आ गया तो फिर मतलब अगर सुनो, अगर सिक्स आ गया तो फिर फेंकते नहीं है, अगर सिक्स आ गया तो फिर नहीं फेंकना। इसका मतलब जब वन आया, जब वन आया तो उसको दोबारा से फेंका तो वन आने पर दूसरा भी वन आ, आ सकता है, संभावना तो ये बनती है दूसरा भी वन ही आए, या फिर हो सकता है दूसरा टू आ जाए, फिर थ्री आ सकता है, फिर फोर आ सकता है, समझना भी ध्यान से, फिर फाइव आ सकता है, और सिक्स आता है तो फिर फेंकते नहीं आगे हम, ठीक है। अगर वो सिक्स आ गया तो फिर नहीं फेंकेंगे हम। लेकिन अगर सिक्स नहीं आया तो मान ले पहली बार में हमने, अब ये देखो वन आया था, अब टू भी तो आ सकता है, पहली बार जब फेंका टू आ सकता है, टू जब आया तो फिर से उसे फेंका, क्योंकि हम तब तक फेंकेंगे जब तक सिक्स ना जाए। तो पहली बार में फेंका, वन आया तो फिर से हमने फेंकना स्टार्ट कर दिया, यहाँ तक पहुंचे। फिर मान लिया टू आया, पहली बार में टू आ गया, वन ना आके टू आ गया, फिर उसे दोबारा फेंका तो हो सकता है फिर वन आए, हो सकता है फिर टू आए, फिर थ्री आए, फिर फोर आए, फिर फाइव आए, और अगर सिक्स आ गया तो फेंकना बंद। लेकिन अगर सिक्स नहीं आया, ये अगर नहीं है, ठीक है ना, ये अगर नहीं है, ये है ही नहीं, अगर ये आ गया तो फेंकना तो बंद हो जाएगा, यहीं खत्म है ये काम। लेकिन मान लिया ऐसा भी तो हो सकता है कि थ्री आए, थ्री वन, पहली बार में फेंकने पर थ्री वन और थ्री टू और थ्री थ्री, इस तरह से थ्री फाइव तक आएगा। ऐसी फोर वन फोर टू ये आ जाएंगे, five one five two. Six आ गया तो फेंकना ही बंद है, सिक्स तो आएगा ही नहीं। अच्छा मान लिया हमने पहली बार में फेंका वन, दूसरी बार में फेंकने पर भी वन ही आया, ठीक है, तो तीसरी बार भी फेंकेंगे, तीसरी बार में फेंकने पर वन आ सकता है, तीसरी बार में फेंकने पर टू आ सकता है, तीसरी बार में फेंकने पर थ्री आ सकता है, तीसरी बार में फेंकने पर इस तरह से वन फाइव फाइव तक जाएंगे। अब अगर सिक्स आ गया तो बंद है काम, ये क्या है अगर सिक्स आता है तो आगे नहीं फेंकना। फिर जैसे पहली बार में टू आया, यहाँ पे वन आ रहा था, दूसरी बार में वन आ गया, तीसरी बार में भी वन ही आया, फिर टू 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 आ गया, फिर टू टू थ्री आ गया। तो इस तरीके से ये इसका सैंपल स्पेस बनता है, ठीक है। इस तरह से निकालने हैं हमें ये।
पाँच तक करने में तो ये।
हाँ।